दोस्तों, अगर आप एक BSNL का सिम कार्ड यूज करते हैं और आपका इंटरनेट काफ़ी ज़्यादा स्लो चल रहा है तो आज की वीडियो पूरा शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा। आज की इस वीडियो में आपको एक लेटेस्ट एपीएन सेटिंग के बारे में बताने वाला हूं, जिसका यूज करने के बाद आप अपने BSNL के सिम कार्ड के इंटरनेट स्पीड को काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज करेंगे। एंड साथ ही साथ दोस्तों, अगर आप कोई भी ऑनलाइन गेम खेलते हैं तो वहाँ पर आपको पिंग प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगा। तो दोस्तों, वीडियो को पूरा शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा। सबसे पहले आपको सेटिंग्स में चले जाना होगा। सेटिंग्स में जाने के बाद वहाँ पर आपको SIM card and mobile network का एक ऑप्शन मिलेगा, वहाँ पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद से दोस्तों आपका सिम कार्ड जो भी स्लॉट में होगा उसको सिलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद से आपको एक्सेस पॉइंट नेम का एक ऑप्शन मिलेगा, तो वहाँ पर आपको क्लिक करना है। वहाँ पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देखेंगे जो भी आपका एपीएन सेट होगा यहाँ पर आपको दिखाई देगा। आपको यहाँ पर नीचे प्लस वाले बटन पर क्लिक करना है या फिर न्यू एपीएन का एक ऑप्शन आएगा, वहाँ पर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरीके का फॉर्म भरने के लिए पेज ओपन हो जाएगा। दोस्तों यहाँ से वीडियो को आपको एकदम ध्यान से देखना है, जरा सा भी स्किप नहीं करना है। यहाँ पर दोस्तों बहुत सारे लोग ये गलती कर देते हैं, यहाँ पर नाम या फिर एपीएन में जो भी यहाँ पर डिटेल्स भरते हैं उसमें बहुत सारा मिस्टेक कर देते हैं, जिनके कारण उनके इंटरनेट स्पीड इंक्रीज नहीं हो पाती है। तो आपको यहाँ पर थोड़ी सी भी गलती नहीं करना, इसलिए आपको बोल रहा हूँ कि वीडियो को स्किप मत करना। और दोस्तों आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक नहीं किया तो एक लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी ऑल पर सेट कर लीजिए। तो सबसे पहले जो नेम वाला ऑप्शन मिलता है यहाँ पर आपको यहाँ पर टाइप करना है BSNL। उसके बाद से आपको स्पेस लगाना है, स्पेस लेके आपको यहाँ पर लिखना है स्पीड, आपको दोस्तों कैपिटल लेटर में लिखना है। आपको डॉट लगाना है, डॉट लगाने के बाद लिखना है यूनियन, उसके बाद से स्लैश लगाएंगे, उसके बाद से आपको लिखना है जीरो वन, उसके बाद से ओके करेंगे। ओके करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर एपीएन वाला ऑप्शन जो मिलेगा, एपीएन में आपको यहाँ पर टाइप करना है नेट। यहाँ पर दोस्तों आपको नेट का एन कैपिटल रहेगा, बाकी सारा चीज़ें स्मॉल। देन यहाँ पर आपको डॉट लगाना है, उसके बाद से आपको यहाँ पर लिखना है स्पीड, उसके बाद से आपको लिखना है बूस्ट, उसके बाद ओके करेंगे। ओके करने के बाद प्रॉक्सी को नॉट सेट, पोर्ट में आपको टाइप करेंगे एट जीरो एट जीरो, उसके बाद ओके करना है। ओके करने के बाद यूजर नेम का जो ऑप्शन मिलता है यहाँ पर आपको लिखना है BSNL, देन आपको लिखना है इंडिया, ओके करेंगे। उसके बाद से पासवर्ड को नॉट सेट, सर्वर में आपको टाइप करना है W W W dot B S N L dot in, उसके बाद से ओके करेंगे। ओके करने के बाद एम एम एस सी को not set, M M S proxy को भी not set, M M S port को भी not set, M C C N M N C आपके फ़ोन में ऑलरेडी सेट होगा तो वही रहने दे। ऑथेंटिकेशन टाइप में यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है पी ए पी और सी एच ए पी। उसके बाद से एपीएन टाइप का एक ऑप्शन मिलेगा तो यहाँ पर आपको लिखना है डिफ़ॉल्ट, उसके बाद से आपको कॉमा लगाना है, उसके बाद से आपको लिखना है एस यू पी एल, दो एपीएन टाइप लिखना है, उसके बाद से ओके करेंगे। एपीएन प्रोटोकॉल को आपको I P V four slash I P V six को सिलेक्ट करना है। एपीएन रोमिंग प्रोटोकॉल में भी आपको I P V four slash I P V six को सिलेक्ट करना है। उसके बाद से एक बियरर का ऑप्शन मिलेगा, ये आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है। यहाँ पर दोस्तों एकदम ध्यान से बियरर सेलेक्ट कीजिएगा। अगर बाई चांस आपके फ़ोन में बियरर सेलेक्ट नहीं हो रहा है तो मुझे आपके फ़ोन का नाम एंड फ़ोन का मॉडल नंबर कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइएगा, जिससे मैं आपके फ़ोन के लिए परफेक्ट बियरर बता सकूँ। तो सबसे पहले आपको एल टी को सिलेक्ट करना है, उसके बाद से आपको यहाँ पर H S U P A, H S P A दो बियरर सेलेक्ट करना है।
और नीचे आएंगे, आपको जीपीआरएस को सिलेक्ट करना है, EDGE को सिलेक्ट करना है। उसके बाद से यहाँ पर एनआर वाले बीरर को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद से ओके करेंगे। ओके करने के बाद इम्यूनो टाइप को आपको नॉन पर सेलेक्ट करना है। उसके बाद से इस एपीएन को यहाँ से सेव कर लेना है। एपीएन सेव करने के बाद आप देखेंगे कुछ इस तरीके का दिखाई देगा। तो एपीएन को एक्टिवेट करने के लिए सिंपल यहाँ पर एक बार क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे हमारे फ़ोन में ये वाला एपीएन सेटिंग एक्टिवेट हो जाएगा। दोस्तों एपीएन एक्टिवेट होने के बाद आपके फ़ोन को एक बार रिस्टार्ट जरूर कर लीजिएगा। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर लीजिए।